दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन BBC, जिसे इन दिनों भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता भ्रष्ट बकवास निगम या कॉरपोरेशन बता रहे हैं, लेकिन जिसकी क्रेडिबिलिटी किसी एक पार्टी के प्रवक्ता की मोहताज नहीं है। BBC को आमतौर पे देश में, दुनिया में, गांव में, कस्बों में भी भारत के अभी भी एक महत्वपूर्ण एजेंसी के तौर पे, न्यूज़ एजेंसी के तौर पे जाना जाता है और लंबे समय तक भारत में बहुत पॉपुलर रहा। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी एक समय भारतीय जो बहुत सारे जो चैनल हैं, बहुत सारे जो सरकारी दूरदर्शन वगैरह हैं, उनके मुकाबले BBC को ज़्यादा क्रेडिबल माना था और उसको कोट किया था। वो वीडियो इस समय काफ़ी वायरल है। लेकिन दो, दोस्तों, हम BBC की क्रेडिबिलिटी पर आज बात नहीं कर रहे हैं, बात कर रहे हैं कि BBC को लेकर ये जो पूरा बाबेला मचा है, क्या ये डॉक्यूमेंट्री का नतीजा है जो उसने गुजरात के कॉन्टेक्स्ट में लाई थी, जिसके दो खंड जो हैं वो काफ़ी देश में पॉपुलर हुए थे, इसके बावजूद कि वो काफ़ी पहले ही बैन कर दिए गए, देश दुनिया में देखा गया, या ये पूरे मीडिया को डराने की एक कोशिश है BBC के बहाने कि दुनिया भर में एक अपनी छवि रखने वाले मीडिया पर अगर अटैक किया जाता है, अगर इस तरह उसको परेशान करने की कोशिश की जाती है, तो देश का वो मीडिया भी चुप हो जाएगा, डर जाएगा, जो अब तक पूरी तरह नहीं डरा था। मैं मुख्य धारा मीडिया की बात नहीं कर रहा हूं, मैं दरअसल ऐसे मीडिया की बात कर रहा हूं जो अभी भी शासन की, समाज में जो भी शक्तियां व्याप्त हैं, जो इस तरह की, जो लोकतंत्र के खिलाफ हैं, उनकी वो आलोचना करता है, चाहे वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हों, न्यूज एजेंसीज हों, अखबार हों या पत्रिकाएं हों। तो क्या वजह है कि ये सब हुआ है, वो भी BBC को इस तरह से टारगेट किया गया है आयकर के एक सर्वे के बहाने? अगर आयकर आयकर का ही सर्वे था तो एडिटोरियल टीम के सारे फोन, उसके लैपटॉप, उसके कंप्यूटर, उन पर क्यों नजर गई? उनमें से कुछ को हस्तगत क्यों किया गया? भाई अगर हिसाब किताब का मामला था जो दावा किया गया है शासकीय एजेंसियों की तरफ से कि ये केवल मामला एक हिसाब किताब का है, तो फिर उसमें संपादकीय विभाग कहां से आ जाता? लेकिन दोस्तों, आज हम इससे बड़ी बात एक आपके सामने रखने जा रहे हैं, वो ये है कि RSS, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो मुखपत्र कहे जाने वाला हिंदी का अखबार है पाञ्चजन्य, पाञ्चजन्य ने एक एडिटोरियल लिखा है हाल में, और उस एडिटोरियल में उसने BBC पर केवल बात नहीं की है, उसने किसी और कहानी पर बात नहीं की है, किसी डॉक्यूमेंट्री की बात केवल नहीं की है, बल्कि उसने भारत के सर्वोच्च न्यायालय को निशाना बनाया है। और वो जिस भाषा में कहा गया है मैं उसी भाषा में आपके सामने पेश करना चाहता हूं। दोस्तों, पाञ्चजन्य के संपादकीय में लिखा गया है कि किस तरह से सुप्रीम कोर्ट यानी देश का सर्वोच्च न्यायालय वो एक तरह से उपकरण बनता जा रहा है, औजार बनता जा रहा है ऐसी शक्तियों का जो शक्तियां भारत में सरकार, शासन व्यवस्था को एक तरह से नुकसान पहुंचा रही हैं। अब वो संपादकीय की अगली लाइन है कि सर्वोच्च न्यायालय भारत का है। ये सर्वोच्च न्यायालय को एक तरह से नसीहत दे रहा है पाञ्चजन्य का ये संपादकीय, बता रहा है कि सर्वोच्च न्यायालय भारत का है, जैसे कि न्यायालय को मालूम ही नहीं है, देश की जनता को मालूम ही नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय भारत का है जो भारत के करदाताओं की राशि से चलता है। अरे वाह, क्या खबर दी जा दी जा रही है, क्या गजब की सूचना एडिटोरियल में दी जा रही है। लोगों को ये तक नहीं पता था कि सुप्रीम कोर्ट जो है कहाँ से चलता है, किसकी राशि से चलता है और जनता की राशि कैसे जाती है खाते में और कैसे वो सभी विभागों और सभी तमाम तरह के निकायों का खर्च चलाती है। लेकिन ये बात एडिटोरियल कह रहा है। जब इतनी सामान्य सी बात को एडिटोरियल कह रहा है तो आप समझ जाइए कि निशाना कहाँ है। और उसका काम उस भारतीय विधान और विधियों के अनुरूप काम करना है जो भारत के लिए हैं, भारत के लिए हैं। सर्वोच्च न्यायालय नामक सुविधा का सृजन और उसका रख रखाव हमने अपने देश के हितों के लिए किया है, लेकिन वो भारत विरोधियों के अपना मार्ग साफ करने के प्रयासों में एक औजार की तरह प्रयुक्त हो रहा है। दोस्तों, मैं समझता हूं कि सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया पर इस तरह का एक्यूजेशन, एक्यूजिशन, इस तरह का आरोप अभी तक हिंदी और अंग्रेजी के किसी अखबार ने आज तक नहीं लगाया होगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर टिप्पणियां आई, ऑब्जर्वेशंस आए, आलोचनाएं आई, लेकिन किसी ने उनको ये नहीं कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया देश के हितों के लिए उसको काम करना चाहिए, लेकिन वो भारत के विरोधियों के अपना मार्ग साफ करने के प्रयासों में एक औजार की तरह प्रयुक्त हो रहा है। ये बात मुझे नहीं लगता कि आज तक किसी ने कही है, लेकिन वो अपने आप को सबसे ज़्यादा राष्ट्रभक्त, सबसे ज़्यादा देश प्रेमी, सबसे ज़्यादा निष्ठावान देश के लिए का, का होने का दावा करने वाला संगठन और उस संगठन से जुड़े हुए अखबार की तरफ से ये बात कही जा रही है।
भारत को समझने की आवश्यक शर्त नामक संपादकीय में आगे कहा गया है, आप पाएँगे कि तमाम देश विरोधी शक्तियाँ हमारे लोकतंत्र, उदारता और हम हमारे सभ्यतागत मानकों की सुविधाओं का लाभ हमारे खिलाफ अपनी मुहिम में उठाने की कोशिश करती हैं। और दोस्तों, संपादकीय में मानवाधिकारों के नाम पर आतंकवादियों को संरक्षण देने और पर्यावरण के नाम पर देश का विकास रोकने को लेकर भी टिप्पणी की गई है। इसमें लिखा है, मैं पढ़ता हूं line by line so that कि कोई ये ना कहे कि अपने मन से मैंने पढ़ दिया। मानवाधिकारों के नाम पर आतंकवादियों को संरक्षण देने के प्रयास तो अपने स्थान पर हैं ही, पर्यावरण के नाम पर भारत की विकास गाथा में अड़चने लगाने से लेकर भारत की प्रतिरक्षा तैयारियों में अड़ंगा लगाने की कोशिशों तक सारी चीजें अपने आप में एक वृतांत हैं। यानी इनका कहना है कि पर्यावरण जैसे मसलों को कोर्ट्स को, न्यायालयों को नजरअंदाज करना चाहिए। पर्यावरणविद अगर ये सवाल उठाते हैं तो इनकी व्याख्या ये भी है कि यह भी भारत के खिलाफ एक साजिश है। यानी जोशी मठ में जो कुछ हो रहा है, होता नजर आ रहा है, और यहां तक कि लद्दाख से लेकर और तमाम और इलाकों में इस तरह की चीजें दिखाई दे रही हैं, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब कि वो सब साजिश है, सब कुछ साजिश है। ये इस तरह का एडिटोरियल मैं समझता हूं कि सर्वोच्च न्यायालय के अभी तक के कामकाज के इतिहास को अगर हम देखें तो इस भावना के साथ, बल्कि भावना भी ना कहिए, दुर्भावना कहिए, इसके हिसाब से अभी तक कहीं नहीं आया था। देखिए, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की सम्यक समीक्षा करना, आलोचना करना, ये हमारा मानवाधिकार ही नहीं है, लोकतांत्रिक अधिकार है, संवैधानिक अधिकार है। हम किसी न्यायालय के फैसले, किसी न्यायाधीश के फैसले के मकसद पर सवाल नहीं उठा सकते। मकसद पर सवाल उठाना मैं समझता हूं कि न्यायिक ढंग से अगर देखा जाए न्यायालय के फैसलों को तो वो गैर वाजिब है, लेकिन अगर तथ्य, कानून और संविधान के अनुच्छेदों की रोशनी में हम किसी सवाल सवाल उठाते हैं किसी फैसले पर न्यायालय के, तो वो बिल्कुल वाजिब है। लेकिन यहां तो मकसद पर, मंशा पर और पूरे उसके एक तरह से जेहन पर सवाल उठाया जा रहा है। ये मैं समझता हूं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े एक अखबार की तरफ से संपादकीय आना अपने आप में एक बेहद बेहद चिंताजनक बात है। मैं नहीं जानता कि इसको सुप्रीम कोर्ट कैसे ले रहा है, भारत सरकार कैसे ले रही है, भारत सरकार का न्याय मंत्रालय कैसे ले रहा है और स्वयं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इसको कैसे ले रहा है। मैं समझता हूं कि इस पर जरूर इन सभी निकायों को आत्ममंथन करना चाहिए। और इसके साथ दोस्तों ये बात तब आई है जब BBC पर सर्वे की एक तरह से तैयारी चल चल रही थी। ये ठीक उसी दौरान ये घटना सामने आई है और वो तब सामने आई है जब BBC को लेकर जो याचिकाएँ दायर की गई थी, खासकर जो डॉक्यूमेंट्री बैन की गई थी, उस पर सरकार को नोटिस गया। और जब नोटिस गया, उसकी प्रतिक्रिया स्वरूप मैं समझता हूँ ये चीज़ें सामने आई। और यह भी याद है आपको दोस्तों, आपने खबरें पढ़ी होंगी कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ने कुछ ऐसी याचिकाओं को, एक खास याचिका को खारिज भी कर दिया था, जिसमें तरह तरह की बात उठाई गई थी कि इस एजेंसी को बैन करो, इसको भारत से बाहर निकालो। उसको एक नॉन सीरियस ढंग से सभी न्यायिक जो मंच के लोग हैं, न्यायिक ढंग से जो चीज़ों को देखते हैं लोग, जो एक्सपर्ट्स हैं, उसको एक बहुत ही गैरवाजिब और बहुत ही एक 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 यूँ कहा जाए कि जो तर्क से बाहर की चीज़ है, उस तरह की याचिका को माना था कि कैसे किसी एजेंसी को, किसी न्यूज़ प्लेटफॉर्म को बैन कर दिया जाए, उसको भारत से बाहर कर दिया जाए। तो ये जो घटना घटी है न्यायालय के स्तर पर, मैं समझता हूँ कि उस पर ये प्रतिक्रिया के तौर पे आई है पाञ्चजन्य की ये टिप्पणी। और ये टिप्पणी सर्वोच्च न्यायालय के, मैं समझता हूँ कि पूरे के पूरे वजूद पर, एक बहुत ही उसकी मंशा पर, उसकी जहन जहनियत पर और उसके उसके काम करने की शैली पर एक तरह से मैं समझता हूँ कि बहुत ही गैर वाजिब टिप्पणी है। तो दोस्तों, इस पर आ, मैंने एक टिप्पणी आज आपके सामने पेश की। और हमारी दूसरी टिप्पणी दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता, बहुत बड़े नेता, और ये सज्जन जो हैं उच्च शिक्षा मंत्री हैं, हायर एजुकेशन के मिनिस्टर हैं कर्नाटक के। उन्होंने राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री जो सिद्दारमैया साहब हैं, सिद्दारमैया साहब को उन्होंने कहा कि सिद्दारमैया को भी Tipu Sultan की तरह खत्म कर दिया जाना चाहिए। और ये कर्नाटक के जो शिक्षा मंत्री हैं, उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर सी एन अश्वत्थ नारायण, अब इन महाशय ने 18वीं सदी के राष्ट्रवादी, जो एक मुस्लिम नायक कह लीजिए या यूँ कह लीजिए कि मैसूर के एक राजा, जो कि 18वीं सदी में सबसे महत्वपूर्ण ढंग से, सबसे वीरतापूर्ण ढंग से और अपने देश के आन बान के लिए जिन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की आक्रामक सेना हमला कर हमला लगातार हमला कर रही सेना का मुकाबला किया था, प्रतिरक्षा की थी, जो शहीद हुए थे जिन्होंने अंग्रेजों से माफी नहीं मांगी, माफी वीर नहीं थे, वो सचमुच के वीर थे। उन Tipu Sultan की चूंकि mister Siddaramaiah, former chief minister of Karnataka, Congress के वरिष्ठ नेता, चूंकि उनकी वो Tipu Sultan की हमेशा तारीफ करते रहते हैं, भारत के तमाम इतिहासकारों की तरह, भारत के तमाम विद्वानों की तरह कर्नाटक का यह नेता जो पूर्व मुख्यमंत्री भी है, वो Tipu Sultan को अपने काफ़ी करीब पाते हैं। उनको लगता है कि वो कर्नाटक की जनता के, कन्नड़ जनता के महानायक हैं, मैसूर के ही नहीं समूचे भारत के वो नायक हैं। तो ये बात सिद्दारमैया कहते रहे हैं। जब उनकी सरकार थी, उन्होंने बड़े भव्य ढंग से उनके जयंती पर, आ, उन, उनकी, उनकी शहादत दिवस पर इस तरह के फंक्शन भी वो कराते रहते थे और अभी भी इस तरह के फंक्शन कर्नाटक में होते रहते हैं। तो RSS के लोग और बीजेपी के लोग हमेशा सिद्दारमैया से बौखलाते रहे हैं और हमेशा उन पर आग उगलते रहे हैं। इस बार चुनाव चूंकि सामने है, चुनाव सामने है, इसलिए इस मुद्दे को पुनः शिक्षा मंत्री की तरफ से उठाया गया, लेकिन बात उल्टी पड़ गई। उल्टी क्यों पड़ गई कि असेंबली में ही अगर आप बात इस तरह की कहते हो तो आपको तो झेलना पड़ेगा। तमाम लोगों ने उनके मुखालफत की, उनकी आलोचना करनी शुरू की, उनकी निंदा करनी शुरू की और तब उन्होंने उसको एक तरह से रिग्रेट किया। अब उन्होंने जो कहा कि इनफैक्ट उनकी, उनकी, उनके इस्तीफे की मांग होने लगी शिक्षा मंत्री की, कि जो व्यक्ति सिद्दारमैया साहब को एक तरह से मार डालने की बात कर रहा है, आह्वान कर रहा है उनको ख़त्म करने की, ऐसे शिक्षा मंत्री को मंत्री पद पर रहने का हक नहीं है और उन्हें, उन्हें तत्काल हटाया जाना चाहिए। जब ये मांग उठी तो उन्होंने कहा, भी तुम, उन्होंने मंत्री जी ने कहा कि हमसे गलती हो गई है, मैं गलती में बोल गया, हमें, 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 हम, हम, हमें इसका दुख है, हम इसके लिए रिग्रेट करते हैं। अगर सिद्दारमैया साहब को मेरी बात से ठेस पहुंची है तो मैं, मैं इस पर अपनी, अ, अप, अपने, अपना दुख जाहिर करता हूं। लेकिन सवाल इस बात का नहीं है दुख जाहिर करने का, सवाल इस बात का है कि क्या एक शिक्षा मंत्री इतनी अशिक्षापूर्ण बात कह सकता है? मैं नहीं जानता कि वो डॉक्टर किस चीज़ के हैं, पढ़ाई के या दवाई के, चाहे दोनों के हों, दोनों बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, यानी पीएचडी भी और एक चिकित्सा शास्त्री भी, दोनों बहुत महत्वपूर्ण शख्सियतें होती हैं। लेकिन अगर उन्होंने शिक्षा मंत्री के रहते हुए इस तरह की बात की और की, ये तो दर्ज है, तो ऐसी स्थिति में क्या केवल गलती मान लेना कि हमसे गलती हो गई? अरे आप कैसे कह सकते हैं एक बड़े राजनेता को जो मुख्यमंत्री रह चुका हो कि इनके साथ ऐसा हो जाना चाहिए? और दोस्तों यही नहीं, इसके पहले बीजेपी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं मिस्टर काटिल, एन के काटिल साहब, उन्होंने भी कहा कि श्री टीपू Tipu Sultan को जो लोग समर्थन करते हैं टीपू Tipu Sultan का जो लोग समर्थन करते हैं उन्हें जंगलों में भगा दिया जाना चाहिए, उन्हें जंगलों में भगा दिया जाना चाहिए। तो इसका मतलब है कि एक कंटिन्यूटी है। इस तरह की बात जो की जा रही है आज कर्नाटक के चुनाव से पहले, इसमें एक निरंतरता है कि एक नेता कुछ कहता है, फिर दूसरा नेता कुछ कहता है। जब Tipu Sultan को लेकर कर्नाटक में कोई कार्यक्रम किया जाता है तब भी बावेला मचाया जाता है। तो ऐसा लगता है कि कर्नाटक में कहीं ना कहीं चुनावी स्तर पर भारतीय जनता पार्टी की स्थिति खराब होती जा रही है, वो बौखलाई हुई है और फिर से उसकी पूरी कोशिश है कि एक तरह का हिंदुत्व पोलराइजेशन, हिंदुत्व ध्रुवीकरण कर्नाटक की जनता के बीच कराया जाए, जिससे उसकी किसी तरह से फजीहत से वो बच सके। लेकिन क्या ये मसला ऐसा है कि वो अपनी फजीहत से बचाने के लिए इसका उपयोग कर सकेगी या नहीं कर सकेगी? ये मुझे लगता है दोस्तों आने वाले दिनों में ये चीज़ बिल्कुल साबित होकर सामने आ जाएगी। इसलिए दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।